रात के वक्त चार बादाम खाकर सोने से चेहरे की जल्द चमकदार और साफ़ होती है। गर्मियों में पानी ज़्यादा इस्तेमाल करने से जिस्म में नमकियात की कमी नहीं होती। उबले हुए चावलों का पानी सर पर लगाने से बाल चमकदार हो जाते हैं। रोटी दूध में डुबोकर खा लेने से बीमारियां दूर रहती हैं। चेहरे के दाने और कील ख़त्म करने के लिए मेथी के पत्तों को ग्राइंडर करके उसमें लीमू का रस मिक्स करके लगाएं। हमल की वजह से कमज़ोरी महसूस हो तो छोटी इलायची गुड़ वाले पानी में डालकर पी लो। पानी कम इस्तेमाल करने वाले इंसान के गुर्दे जल्दी ख़राब हो जाते हैं। चेहरे से छाया दूर करने के लिए आधा चम्मच लीमू का रस, आधा चम्मच हल्दी और आधा चम्मच बेसन मिलाकर पेस्ट बना लें। ये पेस्ट चेहरे पर लगाने से चेहरा खिल उठेगा। सुबह सवेरे पड़ी हुई शबनम को चेहरे पर मलने से चेहरे में चमक पैदा होती है। अगर आपका पेट बढ़ रहा हो तो रोज़ाना कच्चा फालसा खाने से पेट कम होने लगेगा। पानी पीने के बाद पंद्रह मिनट तक पेशाब ना आए तो जान लो कि मैदे में गर्मी है। करेले का पानी रोज़ाना पीने से चेहरे पर दाने और धब्बे नहीं पड़ेंगे। अंडे की सफ़ेदी नहार मुँह खाने से कभी शुगर नहीं होगी। बदन की कमज़ोरी दूर करने के लिए बकरी के दूध में साबूदाना पकाकर खाएं। नहाने से कबल अपनी दाढ़ी को अलग से धोया करें, दाढ़ी के बाल भी नरम हो जाते हैं। बंद गोभी का सालन बनाकर खाने से चेहरे की झुर्रियाँ कम होती हैं। जिन लोगों का मिजाज बहुत गर्म हो उनके लिए मुनासिब है वो करेले में दही और हरा धनिया मिलाकर खाएं। जिन औरतों के चेहरे पर गैर ज़रूरी बाल हों वो चेहरे पर लीमू के छिलके मसला करें, गैर ज़रूरी बाल जल्द ख़त्म हो जाएंगे। अगर सेब दोपहर के वक्त खा लिया जाए तो वो खून में इजाफे का सबब बनता है। करेले इस्तेमाल किया करें, शुगर के मरीज़ों के लिए बेहतरीन ग़िज़ा है क्योंकि इसमें इंसुलिन कुदरती तौर पर मौजूद होती है। बाल लंबे और चमकदार करने के लिए नुस्खा: मेथी के बीज दो बड़े चम्मच, सिकाकाई आधा कप, आंवला आधा कप, काले माश साबित एक कप, लीमू के छिलके सूखे हुए। उन तमाम चीज़ों को पीस कर सफ़ूफ बना लें। ये सफ़ूफ पानी में आधे घंटे के लिए भिगो दें, फिर सर पर लगा लें और पाँच मिनट बाद सर धो लें। उससे बाल लंबे घने और गिरना बंद हो जाएंगे।
करेले की सब्ज़ी हफ्ते में दो तीन बार खाएं तो उससे मोटापा, कब्ज़ दूर और चेहरे की जिल्द भी साफ़ हो जाती है। कपड़ों पर रंग लग जाने की सूरत में लेमन रगड़ने से दाग ख़त्म हो जाएंगे। बच्चों को अखरोट का मगज़ रात को सोते वक्त खिलाएं तो पेट के कीड़े मर जाते हैं। सर पर बादाम का तेल लगा लेने से दिमाग में ताकत आ जाती है। वज़न ज़्यादा बढ़ने लगे तो चकूतरा इस्तेमाल करो, चंद दिनों में वज़न कम हो जाएगा। काला नमक सर पर लगाने से बाल मजबूत होते हैं। चेहरे पर ज़्यादा खुश्की रहती हो तो दही में दो दाने चने मिलाकर रोज़ाना लगाएं। मछली का इस्तेमाल वज़न को मुतवाज़न रखने में मददगार है। मछली के इस्तेमाल से बालों की नशोनुमा बेहतर होती है। ज़ीरे का इस्तेमाल आंतों और पेशाब की नाली की सोज़श के लिए इंतहाई फ़ायदेमंद है। बैंगन का सालन दिल के लिए अच्छा है और दिल को तक़वियत देता है। बैंगन कब्ज़ कुशा है, भूख लगाता है और मैदे को ताकत देता है। शहतूत खाने से तबीयत को सुकून मिलता है। ये फल बेचैनी को दूर करता है। दवाएं हमेशा रात के वक्त खाओ, यह फ़ायदेमंद साबित होती है। लीमू पानी सांस की बदबू ख़त्म करता है और जिल्द को चमकदार बनाता है। लीमू पानी गुर्दों की सफाई के अमल को तेज़ करता है। खजूर बलगम निकालती है, सांस के अमराज दूर करती है। दिन में तीन मरतबा खाया करें। ऐसे लोग जिनका ब्लड प्रेशर कम हो जाता हो वो रोज़ाना खजूरें खाया करें। लौंग का तेल दो से तीन कतरे टूथ ब्रश पर लगाकर अच्छी तरह ब्रश करने से दांत साफ और चमकदार हो जाते हैं। अगर बदन में एलर्जी का मसला हो तो नहाने से चंद मिनट कबल पानी में कद्दू का तेल डालकर जिस्म की मालिश करें और फिर नहा लें। बदन की एलर्जी से फौरी निजात मिल जाएगी। भैंस के दूध में तीन खजूर के दाने डालकर पी लें। रोज़ाना एक इंच तक कद लंबा हो जाएगा। जिन लोगों के मुंह में अक्सर छाले हो जाते हैं वो खाने के बाद थोड़ा सा सौंफ मुंह में डाल लिया करें। आपके लीमू के बीज निगलने से अपेंडिक्स का दर्द हो सकता है। दिन में तीन लीटर पानी पीने से कुछ दिनों में पुट्ठों का खिंचाव ठीक हो जाता है। जिन हजरात की आंखों से मुसलसल पानी बहता हो वो रोज़ाना 21 बादाम खा लिया करें। एक चुटकी हल्दी और एक चुटकी नमक पानी के साथ इस्तेमाल करें। पेट में मरोड़ और गैस के लिए आजमूदा है। तीन छोटी सब्ज़ इलायची अच्छी और एक चुटकी पिसी हुई दालचीनी चबाकर गाय के दूध के हमराह लें तो गंद ज़हनी दूर हो जाती है। खाने से पहले हाथ धोना और बिस्मिल्लाह पढ़ना चाहिए। खाओ पियो लेकिन इसराफ ना करो। हर वक्त खाना पीना सेहत के लिए मज़र है। कच्चे दूध में पानी मिलाकर पिएं, उससे पेशाब की जलन दूर होती है और राहत महसूस होती है। सुहांजा के पत्तों का शोरबा दम पुरानी खांसी और तप दक में मुफीद है।